ब्लाउज की ये प्यारा सा sleeve design काफ़ी यूनिक है और आप इसे ब्लाउज में भी लगा सकते हैं और सूट में भी लगा सकते हैं। देखने में काफ़ी यूनिक लग रहा है, काफ़ी सुंदर लग रहा है। ये हाफ स्लीव है, आप इसे हाफ स्लीव में ही बना सकते हैं, फुल स्लीव में बिल्कुल भी नहीं बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको अस्तर लेना है और मेन फैब्रिक लेना है और स्लीव जो है आपको परफेक्ट कट कर लेना है 9 इंच लंबा, यानी 8 इंच अगर रेडी रखना है तो 9 इंच लंबाई में हम इसको रेडी कट करेंगे। आप अगर रेडी कट कर सकते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं इस भाग को, नहीं तो आप आ, देख लीजिए मैं कैसे कट कर रहा हूँ। ऐसे 1.5 ले लेंगे, ऐसे राउंडिंग के हिसाब से जितना हमारा मेजरमेंट है उतना हम 7 इंच ले रहे हैं, 2 इंच हम एक्स्ट्रा मार्जिन ले रहे हैं, यहाँ पे 5.75 ले रहे हैं, वहाँ पे 2 इंच फिर से हम एक्स्ट्रा ले रहे हैं। उसके बाद इस तरीके से आपको मार्किंग लगाकर और ये बैक का भाग और ये फ्रंट का भाग की गोलाई दे देंगे और हम परफेक्ट स्लीव को कट कर लेंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। ऐसे कट करने के बाद यहाँ पे जो हमारा फ्रंट का कर्व है उसको अभी हम नहीं कट करेंगे और जो हमारा बच रहा है फैब्रिक उसको हम ऐसे कट करके और एक पल्ले को साइड कर देंगे फ्यूजिंग करने के लिए, एक पल्ले को हम 1.5 इंच के हिसाब से पट्टी कट कर लेंगे। इसी में हमारा डिजाइन तैयार होने वाला है, ठीक है। तो ऐसे आपको पट्टी कट कर लेना है और उसके बाद इसको रखना है साइड में। अब यहाँ पे हम डिजाइन के लिए कट करेंगे 2 इंच इधर और 2 इंच इधर गैप दे देंगे। उसके बाद बीच में ऐसा 5 इंच बचता है, ऐसे सेंटर मार्क करके 1.25 पे यहाँ पे निशान देंगे और ऐसे करके फिर इस तरीके से हम ऐसे गोल निशान लगा देंगे। ये हमारा परफेक्ट होगा। उसके बाद हम छोटा सा कैनवस ले लेंगे, ऐसे डबल फोल्ड करके ऊपर रख के और ऊपर से दबा देंगे तो हमारा निशान जो इसमें आ जाएगा। कुछ इस तरीके से निशान आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब अंदर वाले सेम निशान पे आपको कट नहीं करना है, लेकिन ये अस्तर की पल्ला है, इसको हम सेम सेम कट कर लेंगे, ठीक है, ऐसा। और मेन पल्ले को नहीं कट करना है ऐसा। और यहाँ पे आपको मार्जिन छोड़कर ऐसे कट करना है, यानी यहाँ पे हम जो है कैनवास में ऐसे कट करेंगे ताकि हमारा इतना रेडी हो। बचे हुए भाग को हम 1 इंच के हिसाब से ऐसे कट कर लेंगे। ये हमारा परफेक्ट हो गया कुछ इस तरीके से। अब हम ले लेंगे मेन फैब्रिक और ऐसे रखकर और मेन फैब्रिक पे हम जो हमारा कटा हुआ है ऐसे करके और रफ कटिंग करेंगे, यानी फिक्स कटिंग नहीं करेंगे, इसको रफ में हम कट कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारा जो है स्लीव परफेक्ट कटिंग हो चुका है और इसको हम फ्यूजिंग को पेस्ट कर लेंगे इस पर कुछ इस तरीके से अच्छे से पेस्ट कर लेना है। उसके बाद हम चलते हैं मशीन पर। मशीन पे आने के बाद सबसे पहले हम मेन फैब्रिक लेंगे और इसको मोड़ना नहीं है साइड से, सिर्फ सेंटर निशान लगाकर और दोनों साइड से ऊपर नीचे से सेंटर में करके और इस तरीके से कुछ हम सिलाई लगाकर और इसको पलट लेंगे, ठीक है। ऐसा पलटने के लिए आपको यहाँ पे कट करना होगा बीच में ऐसे, और पतला बारीक यानी मार्जिन रखकर ऐसे कट कर लेना है और ऊपर नीचे आपको सिलाई ना कटे उसके हिसाब से आपको कट लगा लेना है ऐसे, और ऐसे करके आपको कट कर लेना है। उसके बाद अंदर की साइड हम पलटी करेंगे। आपने अभी तक जितना भी वीडियो देखा होगा इस तरीके से पलटी करने वाला, उसमें आपका जो ये फ्यूजिंग है वो बाहर दिखाई देता है, लेकिन इसमें फ्यूजिंग बाहर दिखाई नहीं देगा। तो इस तरीके से आपको पलट लेना है। पलटने के बाद एक फिनिशिंग के लिए आप यहाँ पे फिक्स सिलाई लगा सकते हैं किनारी का। दाब की सिलाई आपको बिल्कुल भी नहीं देना है, नहीं तो सिलाई ऊपर दिखने लगेगा जब लेस लगाएंगे तो भी। तो इस तरीके से हम यहाँ पे सिलाई दे देंगे और परफेक्ट यहाँ पे फिनिश कर देंगे, ठीक है। तो आप भी सेम तरीके से ऐसा सिलाई लगा के फिनिश कर लीजिए। और इस तरीके से कुछ हो जाएगा हमारा। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे छोटा-छोटा कट लगाएंगे राउंडिंग पे और इसको अलग से हम मोड़ लेंगे। थोड़ा सा मेहनत जरूर है लेकिन फिनिशिंग आपका परफेक्ट आ जाएगा। एक चीज़ खास ध्यान रखिएगा, और पहनने के बाद आपको चुभेगा भी नहीं। तो ऐसे करके हम एक दाब की मार्जिन लेकर इसको हम मोड़ लेंगे ऐसा, और नरम हाथों से मोड़ना है इसको, आपको टाइट हाथों से बिल्कुल भी नहीं मोड़ना है। ऐसे हम तैयार कर लेंगे इसको और इसके बाद इसको साइड में रखेंगे। अब इस पट्टी को हम बना लेंगे ऐसे, जितना चौड़ा हमारा लेस होगा उसी के चौड़ाई के हिसाब से हम इस पट्टी को ऐसे करके फोल्ड करके हम मोड़ लेंगे बारीक बारीक, ठीक है। सभी पट्टी को जितना लगने वाला है उतने पट्टी को हम मोड़ लेंगे यहाँ पे। और उसके बाद ये वाले लेस लेंगे और इस लेस को हम डबल सिलाई से इस पे लगा देंगे। सिंगल सिलाई से हमारा ये बेकार फिनिशिंग आएगा तो सिंगल सिलाई नहीं लगाएंगे। जैसा कि पहले बताया कि थोड़ा सा मेहनत लगेगा लेकिन आपको डिजाइन परफेक्ट आएगा, फिनिशिंग परफेक्ट आएगा। तो इस तरीके से हम इसको पूरा कंप्लीट डिजाइन बनाकर तैयार कर लेंगे लेस पे। उसके बाद हम ऐसे लेकर एक पेपर ले लेंगे, पेपर पे ऐसा रखकर और एक निशान देंगे। आप डायरेक्ट भी लगा सकते हैं लेकिन ऐसे थोड़ा सा इजी हो जाता है, तो ये हमारे लिए कंफर्टेबल महसूस होता है। ऐसे लेकर हम यहाँ पे हम गैप दे देकर, आपको समझाने के लिए सिर्फ मैं गैप दे रहा हूँ कि इस तरीके से मैं यहाँ पे वो जो लेस वाली पट्टी बनाया है उसको लगाने वाले हैं। तो अपने हिसाब से आप गैप एडजस्ट करके और यहाँ पे ऐसे सिलाई लगाते जाइए। मैं हाफ इंच की लगभग या गैप दे रहा हूँ इसमें, या एक दाब के भी आप गैप दे सकते हैं। ये पेपर बाद में निकल जाएगा बाहर। तो ऐसे करके हम सभी पट्टी को यहाँ पे कवर कर लेंगे और ऐसे बार बार मैं कट कर रहा हूँ ताकि हमारा लेस जो है वो कम ना हो। हाँ, तो ऐसे करके फिर से इक्वल कर लेंगे हम ऐसा गैप मिलाकर और इसको कट करके हटा देंगे। अब हम ले लेंगे मेन पल्ला जो हमने पलटी किया था फ्यूजिंग से, और ऐसे रखकर परफेक्ट और यहाँ पे हम कवर कर देंगे सिलाई से। परफेक्ट सिलाई लगाएंगे, ऐसा पक्का सिलाई है, कच्चा सिलाई नहीं है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा आप लोग। ऐसे हमारा ये कंप्लीट हो गया। अब ये वाली सिलाई को हम जो पेपर है उसको निकाल देंगे नोच कर और ऐसे परफेक्ट हम मार्जिन कर लेंगे। और जो हमारा फ्यूजिंग का मार्जिन दिख रहा है ज़्यादा उसको भी हम कम कर देंगे काट करके। हाँ, तो इस तरीके से कुछ दिखाई देगा। अब इसको हम ऐसे करके और यहाँ पे बीच के सेंटर मिलाकर परफेक्ट फिर हम नीचे से ऐसे अस्तर रखेंगे। इसके लिए मैंने बोला था कि रफ कटिंग करना है मेन पल्ले को। और उसके बाद यहाँ पे हम एक सिलाई देंगे, ठीक है, ऐसे ऐसे करके हम सिलाई दे देंगे और ये परफेक्ट हो जाएगा। उसके बाद एक कट हो जाएगा, जितना एक्स्ट्रा मार्जिन है उसको हम कट कर देंगे ऐसे, और ऐसे करके हम इसको परफेक्ट सिलाई लगा देंगे, ठीक है। और ऐसे करने के बाद यहाँ पे हम फिर से सेंटर अच्छे से मिलाएंगे उल्टा करके और ऐसे करके सिलाई लगा देंगे। अभी तक ध्यान रखिएगा हमने लेस नहीं लगाया है, लेस सबसे लास्ट में लगाएंगे तभी जाकर हमारा फाइनल लुक जो है बनकर तैयार होगा। तो इस तरीके से हम सिलाई लगा देंगे। और यहाँ तक आपने वीडियो देख लिया है, वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम एक सिलाई देकर बैठा लेंगे।
और ऐसे चारों साइड से कवर कर देंगे। कवर करने का मतलब ये होता है कि हमारा फिनिशिंग जो है बरकरार रहता है, परफेक्ट रहता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा ये कंप्लीट हो चुका है, अंदर की साइड में फिनिशिंग हो चुका है। लेस हमने दो तरीके का रखा है, जो हमें समझ में आएगा वो लेस लगाएंगे। आप सेम कलर का लेस लगाइएगा, मैं ब्लैक लेस लगा रहा हूँ। अगर ब्लैक में आपको पसंद आता है तो आप ब्लैक में भी लगा दीजिएगा। यहाँ पे आपको पहले ही ऐसे कर्व घुमा देना है और हल्के हाथों से इसको ढील देते हुए लेस को टाइट नहीं करना है और यहाँ पे कुछ इस तरीके से मोड़ कर और परफेक्ट हम सिलाई दे देंगे। ठीक है, तो ऐसे हमारा परफेक्ट होता चला जाएगा और इस तरीके से हम परफेक्ट सिलाई लगा लेंगे। अब इसको हम डबल सिलाई से फिनिशिंग कर देंगे, पक्का कर देंगे। उसके बाद हमारा जो डिजाइन है कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, परफेक्ट हो गया। शेप देख लीजिए कितना अच्छा है। और यहाँ पे आप एक मोती या बटन लगा सकते हैं। उसके बाद डिजाइन हमारा एकदम परफेक्ट फिनिश हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा डिजाइन कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको यह डिजाइन पसंद आया है तो आप डिजाइन लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस चैनल पे मैं ब्लाउज की अलग-अलग नए डिजाइन भी ला रहा हूं और सीरीज भी चलाऊंगा ताकि आपको सभी साइज की ब्लाउज सीखने को मिले। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।